Hello guys, welcome to my channel Gursehaj coaching classes. I hope guys well. Guys, आज की वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी कि जिन बच्चों ने ईसीसी कोर्स में या फिर DEC कोर्स में एडमिशन लिया है उन बच्चों की जो असाइनमेंट्स है वो आपको कैसे बनानी है। तो असाइनमेंट्स बनाने के लिए जैसे मैंने Hindi और इंग्लिश मीडियम दोनों का लिया है, मैंने दोनों असाइनमेंट्स यहाँ पे बनाई हुई है और मैं आज पूरे जितने भी आपके जो डाउट क्वेश्चंस हैं वो क्लियर करूंगी और बताऊंगी कि जो आपने आफ्टर एडमिशन के बाद जब आपका एडमिशन हो जाता है, एडमिशन कंफर्म भी हो गया, Id Card भी download हो गया, उसके बाद आपने जो Assignment है वो बनानी कैसे स्टार्ट करनी है, कौन से पेन यूज़ करने हैं और कैसे Assignment आपको पूरी कर सकते हो। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइज अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि आपको ecce की ऑल कंटेंट्स की लेटेस्ट अपडेट्स और आपको वीडियोस मिलती रहती हैं। इसके साथ ही एडमिशन का लास्ट डेट एक्सटेंड हो चुका है, 14 अगस्त हो चुका है। आप 14 अगस्त तक अपनी जो एडमिशन डन करवा सकते हो। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए गाइस, DEC 1 आपकी इंग्लिश और Hindi दोनों मीडियम की है। फर्स्टली मैं आपको Hindi वाली शो करूंगी। तो जो Hindi की असाइनमेंट्स है उसमें आपको ना पूरा क्वेश्चन पेपर मिलता है। एक बार मैं आपको क्वेश्चन पेपर भी दिखा देती हूँ Hindi मीडियम का। तो Hindi मीडियम का ये क्वेश्चन पेपर है। तो देखिए ये जो क्वेश्चन पेपर है आपको IGNOU की वेबसाइट पे मिल जाएगा। चाहे तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस तरह से आपको जो क्वेश्चन पेपर जो पीडीएफ है वो आप download करते हो अपना लाइक वेबसाइट से और उसके बाद आप उसको प्रिंट निकाल सकते हो। तो ये जो क्वेश्चन पेपर है यहाँ पे आपका DEC 1 जैसे छात्र कार्य 1 लिखा हुआ है, ये आपकी 1 वाली जो असाइनमेंट्स है। तो टोटल इसमें आपके टोटल मान के चलो जो फर्स्ट ए पार्ट है जैसे क पार्ट है उसमें 8 क्वेश्चन होते हैं। तो 8 क्वेश्चन आपको करने कंपल्सरी होते हैं और ये सभी जो क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। उसके बाद आपका जो भाग ख है और उसके बाद आपका जो भाग है वो घ है, इसमें आपको चॉइस दी जाती है। इसमें आपको एक एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन ही सॉल्व करना होता है। तो इसी पीडीएफ में जो पीडीएफ आप download करोगे वेबसाइट से या फिर हमारे टेलीग्राम ग्रुप से, उसमें ही आपकी DEC 2 assignments का क्वेश्चन पेपर भी रहेगा। ये लिखा हुआ DEC 2, ठीक है। उसके बाद ही आपका जो इसमें रहेगा DEC 3। तो आपकी तीन असाइनमेंट्स होती है, तीनों असाइनमेंट्स के जो क्वेश्चन पेपर नहीं आपको एक ही मान के चलो पीडीएफ में मिल जाएंगे। तो ये पूरे आपके क्वेश्चन पेपर्स हैं। और जैसे आज इस वीडियो में मैं आपको जो ये DEC 1 है, जैसे छात्र कार्य 1 Assignment है, इसका पूरा आपको डेमो दिखाऊंगी कि आपने असाइनमेंट्स कैसे तैयार करनी है और तीनों आपको जो सेक्शंस है वो एक ही असाइनमेंट्स में कंप्लीट करनी है जो कि DEC 1 है। तो अभी हम देखते हैं आपके असाइनमेंट्स। ये क्वेश्चन पेपर आपका रख दिया। असाइनमेंट्स के लिए फर्स्टली जो डाउट है कि मैम Assignment हमने कौन से पेजेस पर लिखनी है, हम ए फोर शीट यूज़ कर सकते हैं या फिर हमें लाइंस वाली शीट्स भी यूज़ करने के लिए मान के चलो लाइंस वाली शीट यूज़ कर सकते हैं या फिर एलिजिबल है तो आप दोनों शीट यूज़ कर सकते हो। ए फोर शीट भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपकी राइटिंग अच्छी है, आप लिखने के लिए कंफर्टेबल हो तो आप, आप ए फोर शीट यूज़ करके अपनी Assignment ईजिली बना सकते हो। अदरवाइज मैं आपको शो कर देती हूँ। मेरे पास और भी एक पैकेट है जिसमें हम बच्चों को बना के देते हैं। तो ये लाइंस वाली शीट्स होती हैं, क्लासमेट की है या फिर कोई भी आप ले सकते हो जो भी आपके नियर मिलती है। तो ये जो शीट्स है आपकी देखिए इसमें ना बोथ साइड लाइंस होती है, दोनों साइड लाइंस होती है। आप ये शीट भी यूज़ कर सकते हो अपनी असाइनमेंट्स बनाने के लिए। इस पर आप कुछ भी डेकोरेशन वगैरह कर सकते हो। तो ये इस तरह के इसके पेज रहते हैं, ये देख सकते हो। लाइक दोनों साइड मान के चलो इसकी लाइंस रहेंगी। तो आप ये शीट भी यूज़ करके अपनी जो असाइनमेंट्स है वो बना सकते हो। और इस शीट्स में मान के चलो एक जो आपकी असाइनमेंट्स रहती है तकरीबन उसमें आपके फिफ्टी पेजेस लग जाते हैं, फिफ्टी टू सिक्सटी पेजेस क्या है लग जाते हैं। तो अभी असाइनमेंट्स का जैसे जो फर्स्ट क्वेश्चन है आप अपने वे में स्टार्ट करोगे और असाइनमेंट बनाने के लिए पेन जैसे ब्लैक यूज़ कर सकते हो, ब्लू पेन यूज़ कर सकते हो और आप स्केच कलर यूज़ कर सकते हो डेकोरेशंस के लिए या फिर अपने डायग्राम्स बनाने के लिए। इसके अलावा अगर आप कुछ भी डेकोरेशन करना चाहते हो तो कर सकते हो अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। तो ये आपका जैसे मैंने मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन अभी दिखा रही हूँ, जो भी आपको क्वेश्चन पूछा गया है उसी के रिगार्डिंग आपको आंसर लिखना है, उसके रिगार्डिंग आप उदाहरण लिख सकते हो या फिर आपका जो भी मान के चलो टाइटल वगैरह है उसके अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चन पूरा करना है। और उसके साथ ही अगर आपको लगता है कि आपके क्वेश्चन में डायग्राम क्रिएट होती है तो आपको डायग्राम भी क्रिएट करनी है जैसे कि हमने की है। तो ये जो असाइनमेंट्स की सॉल्व पीडीएफ है हम हंड्रेड रुपीज़ की प्रोवाइड करते हैं। अगर आप अपनी अभी स्टार्ट करना चाहते हो, असाइनमेंट स्टार्ट करना चाहते हो तो थ्री हंड्रेड तीनों असाइनमेंट की कॉस्ट रहती है। आप थ्री हंड्रेड पेमेंट करके अपनी असाइनमेंट्स की जो सॉफ्ट कॉपी है वो बाय कर सकते हो। तो उसके साथ हम आपको जैसे क्वेश्चन पेपर भी प्रोवाइड कर देंगे और इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड कर देंगे जिसके दे, जिसको देख के आप अपनी जो असाइनमेंट है वो बना सकते हो। तो इसी तरह से जैसे मान के चलो इसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं हमने मान के चलो सभी क्वेश्चंस को सॉल्व किया है और अच्छे वे में अपनी जो असाइनमेंट्स है उसको कंप्लीट किया है। तो पूरी पीडीएफ आपको असाइनमेंट्स की मिल जाएगी, ऑल इसमें पार्ट्स मिल जाएंगे असाइनमेंट्स के। सेम ही अभी मैं आपको इंग्लिश मीडियम का भी दिखा देती हूँ। तो ये असाइनमेंट्स को आपको ऐसे ही कंप्लीट करना है और जब मान के चलो आपकी ये जो असाइनमेंट कंप्लीट हो जाती है आपको कैसे सबमिट करना है वो चीज़ भी मैं आपको बताती हूँ। तो आपके इतने डाउट्स क्लियर हो गए कि आप कोई भी शीट यूज़ कर सकते हो, लाइन्स वाली भी यूज़ कर कर सकते हो, ए फोर शीट भी यूज़ कर सकते हो। पेन के लिए आप ब्लू पेन या फिर ब्लैक पेन यूज़ कर सकते हो और स्केच पेन यूज़ कर सकते हो। और जो शीट्स है वो ईजिली आपको मार्केट से मिल जाएगी, वहाँ से जाकर आप अपनी शीट्स बाय कीजिए और पीडीएफ को देख के अपनी जो असाइनमेंट सब रिटर्न कीजिए। बाकी ये जो क्वेश्चन पेपर है, क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ मैं आपको सेंड कर देती हूँ। बाकी आप अपने डाउनलोड भी कर सकते हो वेबसाइट से, अगर आप वेबसाइट से मान के चलो आपको इन्फॉर्मेशन है या फिर आप जानते हो कि कैसे डाउनलोड करनी है। बाकी उसके रिगार्डिंग वीडियो बनी हुई है वो चीज़ देख सकते हो। ये जो क्वेश्चन पेपर है इसके प्रिंट निकालना भी कंपल्सरी है, वो भी वीडियो के लास्ट में बताऊंगी क्यों कंपल्सरी है, क्यों प्रिंट निकालना है। अभी मैं आपको इंग्लिश मीडियम के दिखा देती हूँ, जिन स्टूडेंट्स का इंग्लिश मीडियम है तो ये आपके इंग्लिश मीडियम के क्वेश्चन पेपर है। सेम ही एक ही पीडीएफ में आपको तीनों जो असाइनमेंट्स के क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे, D C one, D C two and D C three, एक ही पीडीएफ में क्वेश्चन पेपर रहेंगे और आपको भी ये प्रिंट निकालने हैं।
अभी इंग्लिश मीडियम की असाइनमेंट्स मैं दिखा देती हूँ। सेम इसके लिए भी सेम प्रोसीजर रहेगा कि आप कोई भी शीट यूज़ कर सकती हो, ए फोर भी, जैसे प्लेन शीट्स या फिर लाइन्स वाली शीट्स। पेन भी आप ब्लू और ब्लैक यूज़ कर सकते हो। तो पूरे वे में मान के चलो जो असाइनमेंट्स आपने अपनी डायग्राम के साथ अच्छे वे में बनानी है ताकि आपके 90 प्लस जो मार्क्स हैं वो असाइनमेंट से लग जाएँ। तो आप डायग्राम यूज़ कर सकते हो, अगर आप ड्रॉ करना चाहते हो तो ड्रॉ कर सकते हो, बट बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनको ड्रॉ करना नहीं आता तो हम उनको पिक्चर्स भी प्रोवाइड करते हैं अपनी पीडीएफ के साथ, ताकि वो प्रिंट निकाल के सेम टू सेम अपनी जो असाइनमेंट्स में वो रिटर्न कर पाएँ या फिर लगा पाएँ। तो वो सभी डिटेल्स हम प्रोवाइड करते हैं आपको व्हाट्सएप पे, जिसमें वे में आपको पूरा कंटेंट मिल जाता है। तो ये इसके क्वेश्चन पेपर रहते हैं और हिंदी वाली असाइनमेंट मैंने आपको दिखा दी है। अभी बात करती हैं कि मैम मैंने पहली जो DEC 1 assignment है वो कंप्लीट कर ली है, पूरा लिख लिया है, क्वेश्चन पेपर भी प्रिंट निकाल लिया है और Id Card भी प्रिंट निकाल लिया है। आगे ये बताइए कि अभी जैसे मैंने इसको मार्च में सबमिट करना है तो कैसे सबमिट कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। तो आपको इसको सबमिट करने के लिए जो फाइल यूज़ करनी है वो आपको ये पेपर फाइल यूज़ करनी है। ये इसको पेपर फाइल बोलते हैं, जस्ट 5 या फिर मीनिंग 6 रुपीज़ की आ जाती है। तो आपको ये फाइलिंग लेनी है, ये पेपर फाइल्स होती है, इसमें थ्रेड भी मिलती है साथ में, यहाँ पे होल करके आप थ्रेड के साथ उसको बाइंड कर सकते हो। और ये फ्रंट पेज है, ये भी हम आपको शेयर करते हैं। ये फ्रंट पेज आपको लगाना कंपल्सरी है। आपकी जो फाइल है कोई कौन से भी कलर की हो सकती है, वाइट भी ले सकते हो या फिर कलरफुल भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बट पेपर फाइल होनी चाहिए। उसके साथ ये असाइनमेंट्स वाला जो फ्रंट पेज है ये आपका लगा होना चाहिए, कंपल्सरी है। आपकी 3 असाइनमेंट होती है और आपकी ये 3 फाइल्स बनेगी। जैसे ये फर्स्ट मैंने आपको शो की है, सेम ही आपकी सेकंड, सेम ही आपकी थर्ड। और असाइनमेंट में मान के चलो आपने कंप्लीट कर लिया, ये आपकी जो DEC 1 assignment complete हो चुकी है, तो इसको आपने क्या करना है, इसके अंडर एंटर करना है और यहाँ पे आपको होल करके इसको अच्छे से बाइंड कर देना है। बाइंड करने से पहले आप क्या चीज़ करोगे, इसमें मान के चलो, अ, स्टार्टिंग में इसके जो क्वेश्चन पेपर भी लगेंगे। क्वेश्चन पेपर जैसे ये DEC 1 assignment है तो अभी मेरे पास ये फुल है, बट आपको ओनली DEC 1 assignment का यहाँ पे क्वेश्चन पेपर लगाना है। क्वेश्चन पेपर लगा दोगे, उससे ऊपर आपको अपना Id Card लगाना है। अभी मेरे पास कोई प्रिंट Id Card नहीं है, बट आपका जो भी Id Card आप download करोगे उसका प्रिंट निकालना है। 3 या 4 प्रिंट निकालोगे, आपकी हर एक असाइनमेंट के आगे लगेगा। तो आपके फ्रंट पेज पे यहाँ पे आपका वो Id Card लगेगा, फिर आपके क्वेश्चन पेपर लगेंगे, फिर उसके बाद आपकी पूरी असाइनमेंट रहेगी। असाइनमेंट को कहीं से चेक नहीं करवाना होता, प्रोजेक्ट वर्क आपका चेक होता है। और उसके बाद आपका ये असाइनमेंट का फ्रंट पेज होगा। और फ्रंट पेज में देखिए एनरोलमेंट नंबर, जो आपका Id Card पे आपको रोल नंबर मिलेगा उसको एनरोलमेंट नंबर बोलते हैं, वो चीज़ें यहाँ पे आपको फिल करनी है। आपका नेम, आपका फ़ोन नंबर, आपकी ईमेल आईडी, आपका पर्सनल एड्रेस। प्रोग्राम कोड क्या रहेगा, जैसे अगर आपने ईसीसी में लिया है बट इसका जो कोड है इग्नू यूनिवर्सिटी में DECE है, तो वही आप फिल करोगे प्रोग्राम का कोड। कोर्स कोड, जैसे यहाँ पे आप फुल इन्फॉर्मेशन फिल कर सकते हो। कोर्स कोड आपका क्या रहेगा, जैसे DECE 1। उसके बाद कोर्स टाइटल, यहाँ पे डिटेल्स आ जाएगी, जैसे फुल नेम आ जाएगा कोर्स का।
Assignment number आपका आ जाएगा DECE 1, अगर 1 है तो 1, 2 है तो 2, 3 है तो 3। स्टडी सेंटर, जो स्टडी सेंटर आपने कॉलेज अपना फिल किया है उसका पूरा नाम और उसका कोड यहाँ पे फिल होगा। Submission of date March month में कब सबमिट करोगे डेट आ जाएगी, यहाँ पे आपका साइन आ जाएगा। बाकी इसमें मैंने पहले भी वीडियो बनाई हुई है कि असाइनमेंट का फ्रंट पेज कैसे फिल करना है, बेसिक सी इंफॉर्मेशन मैंने आपको बता दिया। तो सबमिट करने से पहले आपको ये फ्रंट पेज कंपल्सरी फिल करना है, अपना Id Card लगाना है, क्वेश्चन पेपर लगाना है, उसके बाद आपकी पूरी असाइनमेंट्स ये रहेगी। तो सेम ही आपका इंग्लिश में रहेगा और तीनों असाइनमेंट्स आपको एक साथ बना के अपने स्टडी सेंटर में मार्च मंथ में सबमिट करनी है। जिन स्टूडेंट्स ने अभी एडमिशन लिया है, जिन्होंने जनवरी में एडमिशन लिया, जनवरी फरवरी या मार्च मंथ में एडमिशन लिया है, उन बच्चों की जो असाइनमेंट अभी सितंबर मंथ में सबमिट होगी। तो एट लास्ट में अगर आपको असाइनमेंट्स की, जैसे जो मैंने आपको दिखाया है, डेमो दिखाया है, इस असाइनमेंट्स की सॉल्व पीडीएफ चाहिए, कंटेंट की सॉल्व पीडीएफ चाहिए, ताकि आप अपनी जो असाइनमेंट है वो ईजी वे में बना पाओ, तो आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज करके सॉल्व पीडीएफ ले सकते हो। अगर बाई चांस आप मान के चलो बिजी हो, आपके पास टाइम नहीं है असाइनमेंट बनाने का, तो आप हार्ड कॉपी भी बाय कर सकते हो। हार्ड कॉपी में हम पूरी बनी बनाई असाइनमेंट्स आपको प्रोवाइड करेंगे, सेम फाइलिंग वगैरह सब लगा के देंगे, क्वेश्चन पेपर फाइलिंग, आपका Id Card वगैरह सब लगा के देंगे और आपके एड्रेस पे हम डिलीवर कर देंगे। तो जस्ट आपका काम होगा कि आपने यहाँ पे साइन करनी है और अपनी असाइनमेंट सबमिट कर देनी है। और एक डाउट और कि मैम राइटिंग का कोई इश्यू तो नहीं आएगा, तो कोई भी इश्यू नहीं आएगा, क्योंकि मैंने पहले भी बहुत सारी हार्ड कॉपीज प्रोवाइड की हैं। आप मेरी चैनल पे शॉर्ट्स वीडियो चेक कर सकते हो, तो किसी भी स्टूडेंट्स की कोई भी कंप्लेन नहीं है, बहुत ही अच्छे मार्क्स बच्चों को मिले हैं। तो अगर आप हार्ड कॉपी या पीडीएफ बाय करना चाहते हो तो आप ले सकते हो। असाइनमेंट्स ऑलरेडी है DC 1, 2 and 3। इसके साथ ही नेक्स्ट वाली वीडियो में लेके आऊँगी प्रोजेक्ट वर्क पर, पूरा डीपली आपको दिखाऊंगी कि कैसे आप अपना जो प्रोजेक्ट है वो बनाओगे, कैसे स्टार्ट करना है, या फिर आपकी एग्जाम के कंटेंट कौन कौन सा रहेगा, सिलेबस क्या क्या रहेगा। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करके कमेंट करना। Bye bye.